हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आज की हमारी रेसिपी है नॉर्थ इंडिया से, जिसका नाम है मटर आलू की घुघरी। जो भी लोग नॉर्थ इंडिया से हैं वो तो इस रेसिपी को बहुत अच्छी तरीके से जानते होंगे, और जो नॉर्थ इंडिया से नहीं हैं वो इस वीडियो को देखने के बाद ज़रूर इस रेसिपी के फ़ैन हो जाएंगे। तो चलिए विदाउट डिले हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो मटर आलू की घुघरी बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए 250 ग्राम मटर। इसी के साथ हम यूज़ कर रहे हैं दो बड़े आलू जिन्हें मैंने धो के कट कर लिया है। इसके बाद हम यूज़ करने वाले हैं एक मुट्ठी भर धनिया। धनिया जो है ये डंठल के साथ ही हम रखेंगे। फिर हम यूज़ करने वाले हैं एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने कट कर लिया है, 10 से 12 लहसुन की कलियाँ, दो हरी मिर्च और उसी के साथ हम यूज़ करेंगे आधा नमक, सॉरी आधा नींबू। अब चलिए हम मसाले को पीस लेते हैं। मसाला पीसने के लिए सबसे पहले आपको जार में डालना है फ्रेश कोरिएंडर, मतलब जो धनिया है इसे धो के अच्छी तरीके से यूज़ करिए। मैंने कहा था आपको कि डंठल नहीं निकालेंगे क्योंकि जो डंठल है इसका अपना खुद का भी एक स्वाद होता है। इसके साथ हम यहाँ पे डालेंगे हमारे मसाले जैसे कि अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्च का यूज़ किया है। आप चाहें तो तीखा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। वैसे तो जो घुघरी है वो तीखी ही अच्छी लगती है। इसे पीसने के लिए हमने यहाँ पे यूज़ किया है दो चम्मच के करीब पानी। अब इसे हम पीस लेंगे। इसका एक फ़ाइन पेस्ट हमें बनाना है। इसमें कोई भी लम्स नहीं रह जाने चाहिए, सेम इसी तरीके से। अब चलिए हम कढ़ाई में घुघरी बनाना शुरू करते हैं। घुघरी बनाने के लिए आपको यहाँ पे कढ़ाई में चाहिए दो से तीन मस्टर्ड, दो से तीन चम्मच के करीब मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल जो है ये घुघरी का जो स्वाद है उसे एनहांस कर देगा। तेल गरम होते ही यहाँ पे हम डालेंगे आधा चम्मच के करीब जीरा। जैसे ही जीरा हमारा पक जाए यहाँ पे हम डालेंगे हमारे आलू। आलू के ही साथ आपको यहाँ पे डाल देना है मटर। यहाँ पे हमें मटर और आलू को तब तक भून के पकाना है जब तक आलू जो है वो हमारा 50% कुक ना हो जाए और जो हमारे मटर हैं वो 70% कुक ना हो जाए। यहाँ पे हम आलू और मटर को अच्छी तरीके से भूनेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे इसे कवर करके भी कुक कर सकते हैं। हम यहाँ पे इसी स्टेज पे लीड लगा देंगे। लीड लगाने से क्या होगा कि जो आपका कुकिंग प्रोसेस है वो बहुत ही जल्दी हो जाएगा। अब देखिए आपके जो मटर और आलू है ये ऑलमोस्ट कुक हो चुके हैं। बस इसी स्टेज पे हमने जो मसालों को पीस के रखा था उन्हें हम ऐड कर देंगे। अब इन मसालों को भी आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए ताकि एक एक मटर और आलू के ऊपर मसाले कोट हो जाएं। बस अब यहाँ पे हम ऐड करने वाले हैं स्वाद अनुसार नमक। नमक डालते टाइम आप इन बातों का ध्यान रखिएगा कि नमक बहुत ज़्यादा या बहुत कम ना हो, क्योंकि जो स्वाद है घुघरी का वो नमक से ही ज़्यादा आता है। बस इसे लीड लगा के हम पाँच मिनट के लिए और पकाएंगे। और ये लीजिए हमारी गर्मा गर्म घुघरी जो है ये बन के रेडी है। आपका सबसे बड़ा सवाल होगा कि इन मसालों को कब तक कुक करना है, तो मसाले जब तक आपके अच्छी तरीके से इसका ग्रेवी सूख ना जाए और ये ग्रीन से हल्के ब्राउन में कन्वर्ट ना हो जाए, तब तक आपको मसालों को कुक करना है। और लास्ट में हम यहाँ पे ऐड किए हैं आधा नींबू। और ये देखिए हमारी गर्मा गर्म सर्दियों में मटर आलू की घुघरी बनके रेडी है। आप चाहें तो इन मटर आलू को ऐसे खा सकते हैं या तो आप चाहें तो इसे रोटी और पूड़ी के साथ भी खा सकते हैं। इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। मिलते हैं एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए।